एक थगेश ने आधिकारिक तौर पर वर्ष 2014 से अपना यूट्यूब करियर शुरू किया उन्होंने जन्वरी 2014 में भारतीय हस्तियों के थग जीवन के क्षणों का एक कॉंपिलेशन वीडियो अपलोड किया उन्होंने इसका शीरशक थग लाइफ कॉंपिलेशन रखा लेकिन दुर्भाग्य से उनके लिए थगेश को अपने करियर के शुरूआती दिनों में ज्यादा व्यू या सब्सक्राइबर नहीं मिले उसने वीडियो अपलोड करने का त्याग करने के बारे में सोचा लेकिन एक दिन उन्हें पता चला कि उनके एक वीडियो ने लगभग 500 के व्यूज हासल कर लिये हैं जिसने उन्हें बहुत मोटिवेट किया उन्होंने अपनी यूट्यूब जर्नी जारी रखने का निर्नल लिया दो, एक दिन उसका चैनल यूट्यूब द्वारा डेमनिटाइजड हो गया यह उनके जीवन का सबसे कठिन दौर था महेश ने अपने चैनल पर अपने सारे वीडियो डिलीट कर दिये और फेस्कैम बनाने का फैसला किया ठग लाइफ वीडियो और उन्हें अपने चैनल पर अपलोड किया उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल का नाम बदल कर ठगेश्ट कर विया उनका पहला ठग लाइफ वीडियो क्रिस गेल पर था 3. महेश किश्वाला का जन्म और पालन पोशन मुंबई, महराश्ट्रा में हुआ वो स्कूल और कॉलेज में एक उसत छात्र हुआ करता था उनके पास बैचलर्स डिग्री इन कॉमर्स की डिग्री है यानी भी कॉम और CSIE में कमपनी सेकरेटरी के रूप में काम कर रहा था 4. महेश ने हमेशा उलेख किया है कि कैसे मौडलिंग इंडस्ट्री पुरुशों के लिए एक अच्छी जगह नहीं है और हमेशा इसे एक डिसेपॉइंटिंग करियर के रूप में कहते हैं जिसने उन्हें कुछ साल पहले डिप्रेशन में डाल दिया था लेकिन इसके बारे में अधिक साजा नहीं किया है और इवेंच्विली उन्होंने मौडलिंग छोड़ने का फैसला किया और बैचलर्स डिग्री इन लॉपूरी की 5. अपने परिवार की फैनाशल स्थिती के कारण उन्हें एक अम्यूजमेंट पार्क में नौफरी मिली उनका करियर राइज की स्वच्छता बनाए रखना और राइज करने आए बच्चों की देखभाल करना था एक और काम जिसने उन्हें नौफरी छोड़ने पर मजबूर कर दिया वह सवारी पर बच्चों द्वारा उल्टी की सफाई करना था एक अकैडमिक बैग्राउंड से आने और अन्रेजी में बातचीत करने में अच्छा होने के कारण उन्होंने सोचा कि उन्हें एक नई और बहतर नौफरी मिलनी चाहिए महेश को एक कॉल सेंटर में एक मिला उन्होंने वह नौफरी जॉब पार्ट टाइम से की क्योंकि उन्हें अपनी पढ़ाई के लिए समय देना था महेश ने अगले एक दशमलब पाँच साल तक इस नौफरी को जारी रखा और 4500 महीने कमाए उन्होंने वहां सभी स्तरों पर काम किया फ्रन्ट एंट, बेक एंड और अटेंडिंग कॉल्स बाद में महेश को लगा कि यह कामजारी रखने के लिए बहुत व्यस्त हो रहा है इसलिए उन्होंने इसे छोड़ने का फैसला किया और अब उनके सभी चैनल पर 8.3 मिलियन से अधिक सब्सक्राइब हैं